दोस्तो भारत और इंग्लेंड के बीच लॉट्स के मैदान पर खेले गए दूसरे टेस्ट मैच के दोरान खिलाडियों के बीच खुब जुबानी जंग देखने को मिली कीमिडिया के कप्तान विराट कोली इंग्लेंड के खिलाडियों पर पूरी तरह से चड़ गए और जस्पित बुमराहा के साथ हुई बहस बाजी के बाद इंग्लिस खिलाडियों का मैदान पर खेलना मुश्किल कर दिया विराट कोली पूरे जोस में थे और मैदान पर जम कर चिकते चिलाते नजर आए विराट कोली ने इंग्लैंड के खिलालियों के साथ जम कर बहंस वाजी भी की इस बीच इंग्लैंड के कप्तान जो रूट ने विराट कोली के एग्रेशन पर बड़ी बात कही है जो रूट ने कहा है कि गोली का खेलने का अपना ही अंदाज है और मैदान पर जो कुछ भी हुआ वह सब खेल भावना के दारे में हुआ है पत्रकारों के साथ बाच्चित के दोरान जो रूट ने कहा विराट कोली का स्टाइल और चीजों को करने का उनका तरीका निश्चित रूप से मेरे क्रिकेट खिलने के तरीके से अलग है वो किसी इमोशनल पहलू पर आ गए थे जिससे उनको रनितिक रूप से बढ़त मिली और साथ ही गेम में बने रहने का मौका भी मिला जो रूटने आगे कहा भारत ने एक टीम डिके रूप में कुछ पकड़ा और इस मौके पर उसे अपने फायदे के लिए इस्निमाल किया जहां तक मेरा सवाल है मुझे नहीं लगता कि मैदान पर मौजूत किसी भी खिलाडी के बीच कोई नफरत है बता दे कि दूसरे टेस्ट मैच में टीम इडिया ने इंग्लेंड को 159 से करारी सिकस्त दी है अब भारत और इंग्लेंड की बीच 5 टेस्ट मैचों की सीरिस का 3 मैच 25 अगस्त से लिड्स के मैदान पर खिला जाएगा इंग्लेंड की टीम इस मैच में धेर सारे बतलाओं के साथ उतर सकती है मारकोड पूरी सिरिस से बाहर हो चुके हैं वही डैविड मलान की तीसरे टेस्ट मैच में वापसी हो सकती है